Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। चलो स्टार्ट करते हैं अपना नेक्स्ट टॉपिक surfaceinfection, है ना। सोशल फार्मेसी का चैप्टर नंबर फोर हमारा चल रहा है। थोड़ा सा लेंदी चैप्टर है, बड़ा चैप्टर है, जहां पर हम लोग बहुत सारी डिजीज के बारे में समझ रहे हैं, ठीक है। और ये बेटा चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये जो चैप्टर है आपकी बेसिक जितनी भी डिजीज हैं, बीमारियां हैं, जो एक फार्मासिस्ट को पता होनी चाहिए, उनके बारे में नॉलेज होनी चाहिए, वो सारा यहां पर कवर होता है। तो surfaceinfection नाम से कुछ ऐसा लगता है कि सरफेस का इंफेक्शन, हमारे सरफेस में होने वाला इंफेक्शन, तो कहीं ना कहीं नाम थोड़ा सा कोरिलेट करता है, बट हंड्रेड परसेंट नहीं। तो surfaceinfection का मतलब ये नहीं कि इंफेक्शन सरफेस का है। surfaceinfection का मतलब होता है बेसिकली कि जो ऑर्गेनिज्म है, जो डिजीज कॉज करने वाला ऑर्गेनिज्म है, वो हमारे सरफेस से एंट्री ले लेता है हमारी बॉडी में, ठीक है। तो अब trachoma कहीं ना कहीं दिखाई देगा कि आंखों की प्रॉब्लम है, अभी देखेंगे हम लोग। देन leprosy भी हमारी स्किन की इंफेक्शन रहती है, लेकिन बॉडी के अंदर के पार्ट्स को अफेक्ट करता है। tetanus में कोई सरफेस की इंफेक्शन नहीं दिखता हमें। tetanus एक अलग ही लेवल की चीज होती है, इसमें मसल्स को दिक्कत होती है। तो ध्यान रखना, surfaceinfection का मतलब बच्चे लोग हंड्रेड परसेंट ये सोचते हैं कि सरफेस पे होने वाला इंफेक्शन, ना, सरफेस पे होने वाला इंफेक्शन नहीं, जो ऐसा इंफेक्शन जहां पर जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है वो हमारे सरफेस से एंट्री ले लेता है, ठीक है, हमारे ऊपर से, बॉडी के ऊपर से एंट्री ले लेता है। तो देखो, हाँ, <laughs> surfaceinfection, यहां आप थोड़े से डायग्राम दिखाऊंगा मैं, आंखों के डायग्राम है, थोड़े से बड़े है ना, बोर्ड के ऊपर थोड़ा बड़ा सा दिखता है, तो थोड़ा सा ध्यान से देखना। कुछ लोग अगर कमजोर दिल के हों तो आराम से देखना, ठीक है। <laughs> पहले बता दे रहा हूं क्योंकि आंखें अलग अलग तरीके से दिखाई जाएंगी यहां पर। अभी trachoma है जो हमारा पहला इंफेक्शन, ठीक है। उससे पहले हम समझ लें a microbe that is able, तो कह रहा है साफ साफ एक ऐसा माइक्रोब जो कि एबल है, सक्षम है टू कॉज डिजीज, डिजीज पैदा करने में सक्षम है, which enters into the host body, जो कि एंटर करता है होस्ट की बॉडी में, होस्ट मतलब जिसको बीमारी देनी है, थ्रू स्किन, ये इसका मेन है। surfaceinfection में क्या है, ऐसा माइक्रोब जो डिजीज पैदा करता है और हमारी बॉडी में स्किन के थ्रू ऊपर, बॉडी के ऊपर से एंट्री कर देता है, are refer under surface infection. तो ऐसे सारे डिजीज जहां पर ऑर्गेनिज्म सरफेस के ऊपर से एंट्री लेता है और बीमारियां पैदा करता है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, surfaceinfection कहते हैं। एग्जांपल के तौर पे वही तीन एग्जांपल ले लिए जो हमारे सिलेबस में है, trachoma, tetanus, leprosy. इसके अलावा और भी है, वो हमारे सिलेबस में नहीं है तो हम उसको यहाँ पे नहीं ले रहे। leprosy को हम लोग हैंसन्स डिजीज भी कह देते हैं। क्लियर है। अब देखो बेटा trachoma, trachoma आंखों की बीमारी होती है, ठीक है। आंखों में अब ध्यान से, ठीक है, ऊपर करने जा रहा हूं, डर तो नहीं लग रहा? <laughs> बहादुर बन जाओ तो फार्मासिस्ट हो गए।
आंखों की पुतली जब आप उल्टी करते हो तो आपने देखी होगी हमारी आंखों की पुतली एकदम है ना हल्की सी पिंकिश सी पिंक टाइप की दिखाई पड़ती है और एकदम प्लेन होती है, साफ सुथरी होती है। लेकिन जब trachoma हो जाता है, क्या हो जाता है, trachoma हो जाता है, तो ये पूरा रेडनेस से आ गई है। कैसी आ गई है, पूरा लाल हो गया, इन्फ्लेम हो गया है, दाने से पड़ गए हैं, जिसे हम लोग फॉलिकल्स भी कहते हैं ना, दाने दाने से पड़ रहे हैं ये, ठीक है। और लेसेंस ऐसा लग रहा है कि जख्म से हो गए हैं, व्हाइट व्हाइट लाइनिंग से आ गई है, ये व्हाइट व्हाइट सी लाइनिंग से आ गई है, ऐसा लग रहा है जख्म जैसे, इसको हम लेसेंस बोल देते हैं। जो हमारी कॉर्निया है उसके ऊपर ये व्हाइट व्हाइट, वो कॉर्निया कैसी हो जाती है, व्हाइट व्हाइट हो जाती है। तो ये सभी trachoma के लक्षण है, ठीक है। उसके बाद हम बात करें तो हम देख सकते हैं किस तरह से व्हाइट व्हाइट है और ये साइड में थोड़ा सा जो हमारा पार्ट है आंख का वो डैमेज सा हो रहा है। तो ये सारे trachoma के पार्ट हैं, अलग-अलग टाइप के trachoma है जिसको हम समझेंगे अभी कि किस किस टाइप के trachoma होते हैं। बात समझ में आ रही है, क्लियर है बातें, ठीक है। तो बीमारी को हमने यहाँ स्टार्टिंग में दिखा दिया trachoma, ताकि दिमाग में सेट हो जाए। trachoma आंखों की बीमारी, trachoma आंखों की बीमारी, ठीक है। डरा तो नहीं कोई? <laughs> चलो आगे आते हैं, अब बात कर लेते हैं क्या कह रहा है। It is a chronic, chronic है, लंबे समय से, लंबे समय तक अफेक्ट करती है, कम्युनिकेबल भी है। और कहां की बीमारी है, आई और कॉर्निया की, आंखों की। आंखों में ऊपर का जो मैंने बताया, जैसे आंखों की पुतली होती है ना, ये ऐसे खोल देते हैं हम लोग, तो आंखों में और कॉर्निया की बीमारी है ये। Clear. It is important cause of blindness, अंधेपन का बहुत बड़ा कारण है इस दुनिया में trachoma, ठीक है। It ranks in the top three causes of blindness world wide, पूरी दुनिया में अंधेपन के जो कारण है उनमें से टॉप थ्री में इसका भी नाम आता है। बहुत इजीली फैल जाता है, ठीक है, और बहुत ज्यादा लोगों में ये क्या करता है, ब्लाइंडनेस कॉज करता है, क्योंकि इजीली क्या होता है, फैल जाता है। आगे चलें, कॉजेटिव एजेंट की बात करें तो it is caused by obligate intracellular gram negative bacteria. तो जैसा मैं हमेशा कहता हूं, भले सारी लाइन याद ना रहे, मैं एक्सप्लेन कर दूंगा। ये याद रखना है कि ये क्या है, एक बैक्टीरिया है, क्या नाम है, क्लेमाइडिया ट्रोकोमैटिस। ये कॉजेटिव एजेंट याद रखेंगे। अब मैं बता रहा हूं, it is caused by obligate intracellular, cell के अंदर ही रहता है ये, मतलब एक सेल है, ये सेल्स हैं, कुछ बैक्टीरिया यहां पनपते हैं, कुछ बैक्टीरिया सेल के अंदर पनपते हैं, तो ऑब्लिगेट है, कंपलसरी है कि सेल के अंदर ही रहेगा और ये ग्राम नेगेटिव है। ग्राम नेगेटिव ग्राम पॉजिटिव समझा चुका हूं मैं। तो यह ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया है जिसका नाम क्या है, क्लेमाइडिया ट्रोकोमैटिस। और किंगडम वगैरह पढ़ रखा है अगर, तो हम जानते हैं क्लेमाइडिया इसका क्या है, जीनस है, और ये क्या है, स्पीसीज है, है ना, जो हम लोग इसकी नेमिंग सीखते हैं। तो ये इसका क्या हो जाएगा, पॉजिटिव एजेंट हो जाएगा।
ये क्यों बताया मैंने जीनस और स्पीसीज, क्योंकि एपिडेमियोलॉजी में हम लोग सबसे पहले देखेंगे कि क्लेमाइडिया जीनस की चार प्रजातियां हैं, चार स्पीसीज हैं जो कि ये डिजीज कॉज करती हैं। जैसे कि सबसे बड़ी तो यही है Chlamydia trachomatis, Chlamydia psittaci, Chlamydia pneumoniae, Chlamydia pecorum, ठीक है ना। चार तरह की स्पीसीज हैं क्लेमाइडिया की जो trachoma कॉज करती हैं। लेकिन तुम लोग इसको याद रखोगे डिजीज पॉजिटिव एजेंट में हमेशा, कि ये चारों इसलिए बता दिया कि एपिडेमियोलॉजी है, एपिडेमियोलॉजी में हमको देखना होता है डिजीज के बारे में सारी नॉलेज रखनी होती है। तो बात कर रहा है Chlamydia trachomatis and Chlamydia pneumoniae are important human pathogens. ये दोनों क्या है? ह्यूमन, ऐसे नोट कर लोगे, ह्यूमंस को अफेक्ट करते हैं। वेयर एज जबकि Psittaci and Chlamydia pecorum are primarily pathogens of animals and bird. ये दोनों किसके हैं? एनिमल्स और बर्ड्स पे अफेक्ट करते हैं, एनिमल एंड बर्ड्स को अफेक्ट कर लें। रेयरली इन्फेक्टिंग ह्यूमन, बहुत ही कम है कि ये ह्यूमंस को अफेक्ट करेंगे। क्लियर होगी बातें। जब ये अफेक्ट करता है तो ये इसके दो रूप होते हैं। एक होता है इन्फेक्ट करते हैं, यानी कि सेल के अंदर जब घुसेगा तो एक अलग, अलग रूप में घुसता है और सेल को इन्फेक्ट करने के बाद ये अलग रूप ले लेता है। तो जब ये सेल को इन्फेक्ट करता है, जो कि इसका इन्फेक्शियस रूप है, क्वेश्चन आ सकता है बेटा कि इसका जो इन्फेक्शियस रूप है, ठीक है, यानी कि जब ये सेल के बाहर है जो कि एक्स्ट्रा सेलुलर कहलाता है, इसको हम कहते हैं एलिमेंट्री बॉडी। और नॉन इन्फेक्शियस जो कि सब सेल के अंदर चला जाता है तो नॉन इन्फेक्शियस यानी कि वो इन्फेक्शन नहीं कॉज कर सकता है, इसको हम लोग कहते हैं रेटिकुलेट बॉडी। सेल के अंदर रेटिकुलेट बॉडी, सेल के बाहर कौन सी है? एलिमेंट्री बॉडी। और एलिमेंट्री बॉडी के अंदर क्षमता होती है सेल, जो हमारे बॉडी के सेल्स हैं उनको जाकर के अटैक करेगा और इन्फेक्ट करेगा, ठीक है। तो थोड़ा सा यहां पर डायग्राम देखते हैं हम लोग। ये देखो एलिमेंट्री बॉडी पहले यहां थी ये, ठीक है, इसने इफेक्ट इन्फेक्ट किया, ये इन्फेक्शियस है एलिमेंट्री बॉडी। अंदर जाने के बाद ये अपने ऊपर एक कवरिंग सी तैयार कर लेती है, ठीक है, जिसको हम इंक्लूजन्स कहते हैं। इंक्लूजन के अंदर ये डिफरेंशिएट करती है, डिफरेंशिएट करती है मतलब अपना रूप बदलती है, और रूप बदलने के बाद ये बन जाती है रेटिकुलेट बॉडी। फिर ये रेप्लिकेट करेगी अपनी बहुत सारी <coughs> अपने जैसे बहुत सारे रेटिकुलेट बॉडी पैदा करती है, और फिर क्या होता है, ये रीडिफरेंशिएट होती है वापस से। रीडिफरेंशिएट मतलब रेटिकुलेट बॉडी फिर वापस से <coughs> एलिमेंट्री बॉडी में कन्वर्ट होती है, और जो एलिमेंट्री बॉडी होती है ढेर सारी ये बाहर निकल आती हैं, ये जाकर के फिर दूसरे सेल्स को क्या करेंगी, अफेक्ट करेंगी, और जिस सेल्स पे अफेक्ट कर रही हैं उस सेल की तो बैंड बज जाती है, वो सेल तो गड़बड़ हो जाता है। तो बस वही है एलिमेंट्री बॉडी और रेटिकुलेट बॉडी। तो देखो यहां पर क्या बोल रहा है, The alimentary body EB is a metabolically inert. Metabolically inert मतलब ये जो बॉडी होती है एक तरह से किसी टाइप की रिएक्शंस नहीं होती इनके अंदर। Form of the organism that is responsible for infecting the host, यानी कि ये केवल एक ही काम है, जहाँ होस्ट दिखेगा सेल दिखेगा अटैक कर देगा उसके ऊपर, ठीक है। Once host cell take up organism, एक बारी होस्ट सेल ऑर्गेनिज्म को अपने अंदर ले लेता है, they are confined to a vacuole. फिर जो ये एलिमेंट्री बॉडी है ये कंफाइंड सीमित हो जाते हैं एक वैक्यूल में, जिसको कि हम लोग इंक्लूजन बोला था, नोन एज इंक्लूजन। वैक्यूल मतलब एक तरह का घेरा मान लो, ठीक है। With in the inclusion, inclusion के अंदर the bacteria are protected from lysosomal fusion and differentiate into. पहली चीज, जब ये इस तरह की कवरिंग में आ गया है तो इसको प्रोटेक्शन मिल जाती है फ्रॉम लाइसोसोमल फ्यूजन, यानी कि हमारे सेल्स के अंदर जो हमारे कमांडोज हैं लाइसोसोम्स, जानते हो लाइसोसोम क्या होते हैं, जो हमारे सेल के अंदर पाए जाते हैं और हमारे सेल्स को प्रोटेक्ट करने का काम करते हैं एक तरह से, ठीक है ना। तो अगर ये इंक्लूजन बॉडी में नहीं होता तो लाइसोसोम जाता और इसको खा डालता, मार डालता लाइसोसोम, जो हमारे लिए अच्छा होता है, फायदेमंद होता है। तो ये इसको प्रोटेक्शन मिल जाता है लाइसोसोम से, लाइसोसोम उसका जुड़ नहीं पाता है। दूसरा, ये डिफरेंशिएट होते हैं, देखो यहाँ का डिफरेंशिएट हो रहे हैं, different into metabolically active reticulate body, यानी कि जो रेटिकुलेट बॉडी है वो मेटाबॉलिकली एक्टिव होती है, उनके अंदर केमिकल रिएक्शंस स्टार्ट हो जाती हैं। ओके, रेटिकुलेट बॉडी रेप्लिकेट, फिर रेटिकुलेट बॉडी बहुत सारा रेप्लिकेशन करेंगी, मतलब रिप्रोडक्शन करेंगी with in the inclusion, inclusion के अंदर converting back into elementary body, और फिर वो वापस से एलिमेंट्री बॉडी में कन्वर्ट हो जाते हैं just before cell lysis, cell के फूटने से पहले। मतलब कि जब ये बहुत सारे रेटिकुलेट बॉडी में बदल जाता है तो सेल को फोड़ेगा और उससे फिर बाहर निकल के आता है, फिर ये दूसरे सेल्स को इन्फेक्ट करता है। सिंपल सी कहानी। ओके, अब may undergo spontaneous resolution और may progress to conjunctival scarring. तो एपिडेमियोलॉजी के हम लोग, एपिडेमियोलॉजी के अंदर हम लोगों ने क्या-क्या जान लिया, जीनस के बारे में जाना, इसकी दो बॉडीज एलिमेंट्री और रेटिकुलेट बॉडी है ना, दो रूपों के बारे में जाना। तीसरी कंडीशन बता रहा है कि ये ऐसा हो सकता है स्पॉन्टेनियस रिजोल्यूशन, खुद से भी ठीक हो जाता है, अदरवाइज या फिर कंजक्टिवल स्कैरिंग, स्कैरिंग मतलब जख्म, आँखों के जख्म में बदल जाता है ये, यानी अगर ठीक नहीं हुआ तो आँखों में जख्म पैदा कर देगा। तो देखो होता क्या है, जब ये, आ, बॉडी में जाता है तो दो तरह की डिजीज पैदा करता है, एक है ट्राइकियासिस, एक है एंट्रोपियन। ट्राइकियासिस क्या होता है? ट्राइकियासिस क्या होता है? ट्राइकियासिस में, आ, तुम लोग जब गूगल करोगे तो जो हमारी ऊपर की पलकें होती है ना आँखों की, देखो बताता हूँ मैं, ठीक है, ये हमारी आंख है और जैसे कि ये मान लो हमारी पलकें हैं, ये इस तरह से रहती है ना ये, तो ये जो पलक है ना, ये ये पलक ऐसे अंदर की तरफ मुड़ जाती है। तो पलक नहीं, सॉरी, जो हमारी आंखों के हेयर्स होते हैं वो अंदर की तरफ मुड़ जाते हैं। इस सिचुएशन को हम लोग कहते हैं ट्राइकियासिस। और एंट्रोपियन में क्या होता है, जो नीचे की वो है, जो ये इसको हम कहते हैं ना पलकें, वो पलक अंदर की तरफ घूम जाती है, यानी कि जो हमारी आंखों की वाली पलक है जो बंद करती है वो अंदर की तरफ घूम जाती है, तो आंखों में चुभती है फिर, ठीक है ना। तो बात समझ में आई होगी, ठीक है। तो शुरुआत में जब क्या कंडीशन होती है, मतलब या तो ठीक हो गया, ठीक नहीं होगा तो क्या पैदा करेगा, ट्राइकियासिस पैदा करेगा, एंट्रोपियन पैदा करेगा, जो कि कॉर्नियल अल्सरेशन में बदल जाएगा, यानी कि कॉर्निया में अल्सर, जख्म, ये जब मुड़ जाएंगे तो कॉर्निया को जख्म देना शुरू करेंगे, अल्सर हो जाएगा और अल्टीमेटली स्कैरिंग और विजुअल लॉस, है ना, आंखों की रोशनी जा सकती है। क्लियर है बातें? अब ये है इसके टाइप्स, ठीक है ना, ये इसके क्या है टाइप्स। डब्ल्यू एच ओ ने इसकी ग्रेडिंग कर दी है। W H O grading trachoma fisto, fisto के रूप में हमको याद करने में आसानी रहती है। फिस्टो, फिस्टो का मतलब क्या है, trachoma फॉलिकल्स, trachoma आई से क्या हो जाएगा inflammation, follicle inflammation, trachoma S से क्या हो जाएगा स्कैरिंग, और टी से क्या हो जाएगा ट्राइकियासिस, वही वाली पलकें जो अंदर हो जाती हैं, और ओ से क्या हो जाएगी ओपेसिटी। तो इसकी पांच कैटेगरी हैं, तो पांच कैटेगरी को हम फटाफट समझ लेते हैं। तो शुरुआत में देखते हैं एक नॉर्मल आई, ठीक है। नॉर्मल आई की अगर हम बात करें तो देखो क्या है, एकदम देखो एकदम गुलाबी गुलाबी सा एकदम अच्छा खासा जो हमारी पलकें नॉर्मल दिखाई दे रही हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। इसको देखने में सब कुछ बढ़िया लग रहा है देखो। अच्छा, ये जो हिस्सा है ना, जितना ये मार्क किया हुआ है ये हिस्सा, इसको हम लोग जो है ना टार्सल कहते हैं। क्या कहते हैं? अपर लिड जो है ना उसको टार्सल कंजक्टाइवा कहते हैं। क्या कहते हैं? टार्सल कंजक्टाइवा। तो कह रहा था eyelids and cornea are observed first for turned eyelashes. सबसे पहले हम लोग आईलैश को टर्न कर देते हैं, ऐसे निकाल के उल्टा कर देंगे, एंड एनी कॉर्नियल अपोसिटी, तो इसको चेक करते हैं और कॉर्निया को चेक करते हैं, उसमें कोई ओपेसिटी, ओपेसिटी का मतलब, ओपेसिटी का मतलब गाढ़ापन, धुंधलापन, जो मैंने ऊपर दिखा था ना वो सफेद सफेद सा हो गया था, ओपेक होना, इसके आर पार ना देख सके, उसके लिए चेक करते हैं। The upper eyelid is then turned over averted to examine the conjunctiva over the stiffer part of the upper lid. फिर हम यहां पर चेक करेंगे उसको। The normal conjunctiva is pink, जो नॉर्मल कंजक्टाइवा वो कैसा होता है, पिंक होता है, स्मूथ होता है, चिकना होता है, ठीक है। थिन एंड ट्रांसपेरेंट, पतला सा होगा, ट्रांसपेरेंट रहता है ये।
Over the whole area of the tarsal conjunctiva, पूरा एरिया में ये पिंक चिकना सा और ट्रांसपेरेंट दिखाई पड़ता है। There are normally large deep lying blood vessel that run vertically. लंबी लंबी इसके अंदर ना अंदर गहराई में हमें ब्लड वेसल्स नजर आती है जो बहुत गहराई में होती हैं, ठीक है। तो ये नॉर्मल आईलिड की पहचान है। अब आते हैं हम लोग बीमारी की तरफ, और यही बीमारी हमारा उसमें भी आ जाएगा जो आगे <coughs> टॉपिक आएगा हमारे पास क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन में। देखो ट्रैकोमेटस इन्फ्लामेशन, इन्फ्लामेशन फॉलिकल, यहां पे क्या हो गया है, इन्फ्लामेशन फॉलिकुलर, फॉलिकल हो गया एक तरह दाना, ठीक है ना, दाने टाइप का। The presence of five और more follicle in the upper tarsal, यानी कि यहां पर चार या पांच, देखो यहाँ पे क्लियर नहीं होता ना शायद, ये पिंक पिंक से दिख रहे होंगे, दाने टाइप के आ जाते हैं, पांच या पांच से ज्यादा, ठीक है। फॉलिकल्स कैसे होते हैं, गोल होते हैं, फूले हुए होते हैं, and are paler than the surrounding, surrounding के मुकाबले ज्यादा पेल होते हैं, इनका कलर हल्का होता है, ठीक है। अपीयरिंग व्हाइट, ग्रे और yellow. Follicle must be at least 0.5 millimetre in diameter. तो सिंपल सी बात है, एक तरह की स्वेलिंग्स दाने से आ जाते हैं, जिसको कि हम लोग क्या बोलते हैं, ट्रैकोमेटस फॉलिकल बोलते हैं। और साथ साथ में इन्फ्लेमेशन भी रहता है, ट्रैकोमेटस इन्फ्लेमेशन। अब इन्फ्लेमेशन की बात करेंगे, ठीक है, प्रोनाउंस्ड मतलब बहुत गहरा, बहुत ज्यादा inflammatory thickening of the tarsal conjunctiva, बहुत जबरदस्त, एकदम आंख लाल हो जाती है, ठीक है। The obscures more than half of the normal deep tarsal vessels. Uh, the tarsal conjunctiva appear red, क्या हो जाता है, ये रेड हो जाता है, रफ, खुदरा हो जाएगा, ऊपर हमने देखा था ना स्मूथ था, थिकन मोटा हो जाता है। They are usually numerous follicle, यहां पर बहुत सारे फॉलिकल्स भी होते हैं, which may be partially और totally covered by the thickened conjunctiva. तो यहां पर क्या क्या हो गया है, रेड हो गया है, रफ हो गया है, थिक हो गया है, और बहुत सारे न्यूमरस फॉलिकल्स आ गए हैं ट्रैकोमेटस इन्फ्लेमेशन में। ट्रैकोमेटस स्कैरिंग, स्कैरिंग में क्या रहता है, इस तरह से व्हाइट व्हाइट लाइनिंग आई थी, मैंने बताया था। स्कार, स्कार मतलब एक तरह का दाग, एक तरह का जख्म, ठीक है। Easily visible as white lines, जो स्कार्स होंगे हमको सफेद लाइन के तौर पर या सफेद बैंड के तौर पर या सफेद शीट, एक शीट होती है ना, इन द टार्सल कंजक्टिवा। बस इतना इतना याद रखेंगे काफी है, सारा याद रखने की जरूरत नहीं है, ठीक है। उसके बाद आता है ट्रैकोमेटस ट्राइकियासिस। ट्राइकियासिस मैंने बताया था, जो पलक होती है हमारी, बाल होते हैं अंदर तरफ मुड़ जाते हैं। At least one eyelash, eyelash का मतलब हेयर, जो आंखों का हेयर होता है ना, rubs on the eye ball, वो घूम जाएगा और आंख की बॉल को ऐसे घूम रगड़ना शुरू कर देगा, ठीक है। देन कॉर्नियल ओपेसिटी, देख रहे हो आंखों के ऊपर क्या आ गया, सफेद सफेद सा आ गया।
विजिबल कॉर्नियल ओपेसिटी, इजीली हम इसको देख सकते हैं। तो ये हमारे पास क्या है, चार पांच तरीके के trachoma के जो कंडीशन है वो हम देख सकते हैं, और यही हमारी आगे जाकर के क्लिनिकल रिप्रेजेंटेशन का जो टॉपिक आएगा उसमें यही सब आएगा, ठीक है। अब आते हैं सोर्स ऑफ इन्फेक्शन। तो ऑक्यूलर मतलब आंख, आंखों का डिस्चार्ज, आंसू है या आंख से कोई चीज निकली है, पानी जैसे कोई चीज निकल गई, वो गलती से मैंने अपनी आंख ऐसे मले, किसी से हाथ मिला लिया, या मैंने अपने हाथ मले, या मेरे उस आंखों में सूरमा लगा था मैंने लगा लिया और किसी और ने लगा लिया, ठीक है ना। तो ocular discharge of infected person, या तो सीधा आंख का पानी किसी की आंख में चला जाए। एंड फॉमाइट्स, फॉमाइट्स मेरे ख्याल सबको पता है, जो इस्तेमाल करता है, टॉवल है, हैंकरचीफ है, कपड़े हैं, मेरी ऐसे मैंने ऐसे ऐसे कर पोंछ लिया और मेरा यही टी शर्ट किसी ने पहन लिया, मेरे दोस्त ने या छोटे भाई ने, उसने भी अपनी आंखों को रगड़ लिया तो उसको भी हो जाएगा, ठीक है ना। तो फॉर्मेट्स क्या होते हैं, वो कपड़े जो एक पेशेंट यूज करता है। रिजर्वायर आमतौर पर चिल्ड्रन विद एक्टिव डिजीज, जिनके अंदर डिजीज है बच्चों के अंदर, वो रिजर्वायर है। Chronically affected older children and adult, और जो क्रोनिकली अफेक्टेड बड़े बच्चे हैं और अडल्ट हैं उनके अंदर भी इनका भंडार पाया जाता है। एज और सेक्स की बात करें, more in pre school children, pre school बच्चे क्यों? क्योंकि वो जमीन पे चलते रहते हैं, आंख मलते रहते हैं, गंदे से रहते हैं, ठीक है। And decline to low level in adulthood, जब बड़े हो जाते हैं तो साफ सफाई से थोड़ा रहने लगते हैं तो वहां थोड़ा सा कंडीशन डिक्रीज हो जाती है, ठीक है। इक्वली अफेक्टेड बोथ सेक्स, तो ऑब्वियसली बात है बच्चा लड़का हो या लड़की हो उसको जब इन्फेक्शन होगा तो दोनों को इक्वल होगा, ठीक है। इंक्यूबेशन पीरियड की बात करें तो पांच से बारह दिन का है। कम्युनिकेबिलिटी की बात करें, infective as long as active lesions, lesion मतलब जख्म, are present in the conjunctiva. जख्म मतलब वही लालपन है, जो रैशेस हैं, वो जब तक कंजक्टिवा के ऊपर रहेगा तब तक वो कम्युनिकेबल रहेगा, मतलब वो दूसरे को फैला सकता है। एनवायरमेंट की बात करें तो more common in dry and dusty weather, है ना, सूखा डस्टी वेदर में क्या हो जाता है, आंखें मिचलाते हैं हम लोग, तो वहां पे इसका पनपना आसान हो जाता है। सोशियो इकोनॉमिक स्टेटस की बात करें तो more common in poor classes due to overcrowding, जो गरीब लोग हैं छोटे से कमरे में सब एक साथ रहते हैं, ओवर क्राउडिंग हो रखी है, कपड़े इस्तेमाल हो रहे हैं, तो वहां पे फैलने का चांस ज्यादा हो जाते हैं। पुअर हाइजीन, साफ सफाई से नहीं रहोगे, फ्लाइज, मक्खियां, है ना, खाने में बैठ गई हैं, लोग, आदमी सो रहा होता है उसकी आंखों पे मुंह पे जाके बैठ जाती हैं। पॉसिटी ऑफ वाटर, वाटर की अगर कमी है तो भी क्या है, साफ सफाई नहीं हो पाएगी और पुअर हाइजीन रहेगा तो फिर दिक्कत है, वहां पे क्या होगा, फैलाव ज्यादा होगा। मोड ऑफ ट्रांसमिशन, अब ये इजीली हो गया समझना, person to person by direct contact, जैसे मैंने बताया मेरी आंखों में लगाया, किसी की आंखें टच की, ठीक है ना, या मेरी आंखों, मेरा आंसू किसी ने टच कर लिया उसको डायरेक्ट हो गया तो डायरेक्ट टच भी हो जाता है। With ocular discharge, ocular discharge मतलब आंखों से निकलने वाली कोई भी चीज ऑफ इन्फेक्टेड पर्सन। एक तो ये हो गया direct transmission. Vector transmission, the house fly Musca domestica, जो हमारे घरों में मक्खियां पाई जाती हैं, ठीक है, वो सबसे बड़ा कारण है, हम लोग सो रहे हैं, मक्खी आके आंखें बैठी है और आकर के फिर दूसरे की आंख पे बैठ गई है।
इनडायरेक्टली थ्रू इन्फेक्टेड फोमाइट्स, फिर फोमाइट्स वाला जिक्र आ गया, पेशेंट के कपड़े जैसे कि टॉवल है, क्लोथ है, सूरमा काजल जो मैंने लगाया उसी से दूसरे ने लगा लिया, ठीक है। या माँ जो घर में होती है ज्यादातर क्या करती है, काजल लगाती है तो उसी से एक बच्चे को लगाया, उसी से दूसरे को लगाया, उसी से तीसरे को लगा दिया, ठीक है। स्पोरेडिक केसेस, स्पोरेडिक मतलब बहुत रेयर, जो ओकेजनल होता है। वेनरल ट्रांसमिशन, वेनरल का मतलब क्या हो गया, एसटीडी, सेक्सुअली ट्रांसमिटेड, बहुत रेयर होता है ये। ओके, क्लिनिकल प्रेजेंटेशन, तो क्लिनिकल प्रेजेंटेशन में आप कुछ ना करें, जो ऊपर पांच केस बताए वो लिख सकते हैं। ट्राइको जो ऊपर के पांच केस थे लिखा हुआ है डिस्कस अबाउट फाइव टाइप्स, या क्या लिख सकते हैं, clinically it is sub divided into active, early and cicatric cicatricial late stage, ठीक है। हम इसको अर्ली और लेट स्टेज में डिवाइड कर सकते हैं, बट ऐसा नहीं कि इसमें एक डिस्टिंक्ट लाइन होती है। डिस्टिंक्ट लाइन का मतलब बिल्कुल क्लियर कट अलगाव नहीं होता है, ये दोनों स्टेज एक साथ ही पाई जा सकती हैं। तो ठीक है, both stage can exist together, but हम लोग यस कह सकते हैं कि इसको हम एक्टिव, अर्ली और लेट स्टेज दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं, बट ये दोनों स्टेज एक साथ ही पाई जा सकती हैं। It include development of granular दानेदार एलिवेशन, जो हमने देखा ही था आंखों में पाए जाते हैं, in the conjunctiva, kerato conjunctive conjunctivitis और एपिथेलियल केराटिस, मतलब एक तरह से वो थिकनेस वगैरह आ जाती है उसमें, ठीक है, इन्फ्लेमेशन आ जाता है। तो ये वर्ड याद रहे, अदरवाइज जो ऊपर हमने पांच पॉइंट याद किए थे फिस्टो, ठीक है ना, उसको तुम लोग लिख करके आ जाओगे तो क्लिनिकल प्रेजेंटेशन में हो जाएगा, ठीक है। Role of pharmacist again very simple, यहां तो मन से लिख सकते हो। सबसे ज्यादा कहां टारगेट है, mother of young children should be targeted. क्यों? क्योंकि बच्चों से मां को होने का चांस ज्यादा होता है, तो उनको अवेयर करना है कि अगर आपके बच्चे हैं तो मां को ज्यादा ध्यान रखना है कि बच्चे से मां को हो सकता है, तो साफ सफाई का ध्यान रखना है। Maintaining personal and community hygiene, साफ सफाई रखें भैया, खुद की भी और आसपास कम्युनिटी की भी। Avoiding contact with infected person, ठीक है, जो इन्फेक्टेड पर्सन है उससे आप बचे रहें, तो आप बचे रहेंगे, ऑब्वियसली बात है। Improvement of living condition and quality of life, quality of life का इंप्रूव होना, जैसे कि तुम लोग देखते होगे कि क्या होता है, है ना, छोटे मोटे चुनाव, सभा सदी, जैसे सबसे छोटे लेवल पर चला जाऊँ, सभा सदी के चुनाव होते हैं, फिर उसके बाद आपके गली मोहल्लों की सफाई होती रहती है। आप लोग कहते हैं अरे क्या है, सफाई हो रही है बस, लेकिन उस सफाई से बहुत सारी बीमारियां हो नहीं पाती हैं, हम लोग बचे रहते हैं। उस सफाई का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है। यही वजह है कि गली मोहल्लों की जब सफाई होगी तभी हमारा पूरा कम्युनिटी की क्या रहेगा, साफ सफाई रहेगी और बीमारियां नहीं फैलेंगी। Surgical treatment to prevent blindness, कई बार सर्जिकल ट्रीटमेंट करने पड़ते हैं। अगर ऐसी कंडीशन आ गई कि अब अंधापन हो ही जाएगा तो सर्जिकली हम उसको रिमूव कर सकते हैं। और हेल्थ एजुकेशन करें, प्रमोट करें, लोगों को जागरूक करें हर चीज़ के बारे में, तो ये कॉमन सी चीज़ें हैं, आप लिख के आ सकते हैं। मेरे ख्याल से अब इसमें एक्सपर्ट हो गए होंगे रोल ऑफ फार्मासिस्ट लिखने में, तो मन से बना के खटाखट लिख देते होंगे अब तो। हो गए कि नहीं हो गए हो? अरे बोलो हाँ नहीं, कुछ का तो हाँ सुनाई दिया मेरे को। <laughs> पढ़ो बेटा पढ़ो, रोल ऑफ फार्मासिस्ट इतनी बार बताया, सिंपल है ये टॉपिक ये, ठीक है ना।
नेक्स्ट आते हैं tetanus. <laughs> डायग्राम मैंने नीचे कर दिया, बताऊंगा अभी डायग्राम के बारे में, ठीक है। और उस डायग्राम का एक लिंकअप भी मैं दूंगा तुम लोगों को। पहले बात करते हैं tetanus क्या होता है। tetanus का देखो सिंपल सा मतलब क्या होता है। tetanus का मतलब होता है स्ट्रेच। यह एक ऐसी बीमारी है, ठीक है ना, यह एक ऐसी बीमारी है जिसकी वजह से होता क्या है, जैसे कि हमारे ऐंठना होता है ना, जैसे हमारा हाथ मांसपेशियां ऐंठती हैं, तो उसकी वजह से हमारी मांसपेशियों में ऐंठन आती है, और ऐंठन आने की वजह से यहाँ सबसे पहले शुरुआत होती है जबड़े से। हमारा जबड़ा अटक जाता है, लॉक हो जाता है, ना बंद कर पाते हैं ना खोल पाते हैं, तो इसीलिए इसका नाम क्या पड़ जाता है, लॉक जॉ डिजीज। इंपॉर्टेंट है बेटा, आईएमपी वन मार्क्स के लिए, एमसीक्यू के लिए इसको मार्क कर लेंगे। लॉक जॉ डिजीज कौन सी है, tetanus है, ठीक है ना। tetanus लाइलाज बीमारी है, हो गई तो हो गई, फिर आप बचोगे नहीं। इसीलिए जैसे ही क्या होता है इसमें tetanus में एक बात बताऊं, हम लोग जैसे ही किसी लोहे का है ना, खास करके जिसके ऊपर रस्ट जंग लगा हुआ है, उससे अगर चोट लग जाती है तो हम फटाफट जाके इंजेक्शन लगवा लेते हैं। आज आप लोगों को एक चीज समझ में आएगी, अगर आप कहीं बाहर गिर गए हैं, बाहर नॉर्मली गिर गए हैं और हाथ पैर छिल गए हैं, तो भी आप tetanus का इंजेक्शन लगवाएंगे। इस टॉपिक को पढ़ने के बाद खुद भी लगवाएंगे, अगर ऐसा होता है आपके साथ कभी तो, या किसी के साथ होगा तो आप उसको सलाह देंगे भैया टीटी लगवा लो। टीटी सबसे पहले लगता है, उसका रीजन क्या है आज हम देखेंगे कि आयरन के अलावा tetanus बहुत से लोगों को पता नहीं है, सॉइल में भी पाया जाता है, ये सॉइल में ही होता है मेनली ये। आओ देखते हैं, तो डायग्राम बाद में देखेंगे। Tetanus is a Greek word, इसका मतलब होता है स्ट्रेस, खिंचाव आता है पूरी बॉडी में। It is also called lock jaw. Lock jaw मैंने क्यों कहा, इसकी शुरुआत जबड़े से होती है, फिर गर्दन अकड़ना शुरू हो जाती है, गर्दन नहीं मुड़ेगी, फिर धीरे धीरे पूरी बॉडी में ऐंठना शुरू हो जाता है। Tetanus is a neurological disease, है ना, नसों के नर्व्स जो होती है वो अकड़ जाती हैं, पैरालाइज मार जाती है कहीं ना कहीं। Characterise by acute onset of hypertonia, hyper बहुत ज्यादा, टोन, टोन मतलब ऐंठन, पूरी तरीके से बॉडी ऐंठती है, ठीक है। पेनफुल मस्कुलर कॉन्ट्रैक्शन, जो मसल्स होती हैं ऐसे हम अगर मोड़ेंगे, कॉन्ट्रैक्ट करेंगे तो बहुत ही दर्द होता है, usually muscles of the jaw and neck, है ना, वो मुंह जबड़ा चलाने में बड़ा दर्द होता है हमको। एंड जनरलाइज्ड मसल स्पैस्म, पूरी बॉडी में स्पैस्म ऐंठन रहेगी, without other apparent medical cause, बिना किसी वजह से ये सब हमारी बॉडी में होता है। अब देखो होता क्या है, यहाँ पे इतनी मसल्स नहीं है, हमारी जो ये टॉर्सल, ये जो मसल्स होती है ना कमर वाली, ये बड़ी थोड़ी सी हैवी होती है और बड़ी होती है। जब ये ऐंठती है ना तो इसके ऐंठने की वजह से जिसको tetanus हो जाता है, और जब उसकी डेथ होती है इंसान की, तो उसकी बॉडी कुछ ऐसी हो जाती है। डरना नहीं, <laughs> ठीक है। तो बेटा यहां देखो tetanus अभी हम देखेंगे, कि जो है ये मिट्टी वगैरह में पाई जाती है और गांव में थोड़ा ज़्यादा ये होता था। तो पुराने टाइम पे जिसको tetanus होता था और किसी की बॉडी अगर ऐसी हो गई है, धीरे धीरे जब फैलती थी बॉडी ऐंठ रही है, तो कहीं ना कहीं इस ऐंठन का जिक्र किससे हो जाता था? भूत प्रेत से, ठीक है, जो गांव के लोगों को आज भी नहीं पता या बहुत कम लोगों को पता है, ठीक है। तो इसका अगर हम कॉजेटिव एजेंट की बात करें तो कॉजेटिव एजेंट इसका कौन है? ग्राम पॉजिटिव बेसिलाई है ना, बैक्टीरिया है, क्लॉस्ट्रीडियम टेटनाई है ना, क्या है इसका नाम? क्लॉस्ट्रीडियम टेटनाई, ठीक है, जिसको टेनिस रैकेट और drum shape, drum stick shape, actually इसका शेप थोड़ा सा ऐसा होता है, तो इसको हम टेनिस रैकेट या जो ड्रम बजाते हैं ना तो उसकी शेप में रहता है ये, ठीक है। आगे चलें, एपिडेमियोलॉजी, रिजर्वायर, देखो यहां से तुम्हें चीज पता चले कहां पर इसका भंडार पाया जाता है। तो इसका नेचुरल हैबिटेट तो सॉइल और डस्ट है, सॉइल और डस्ट, यानी कि यही वजह है कि गांव में है ना लोग नंगे पैर घूमते हैं और नंगे पैर घूमने के साथ साथ क्या है, खेतों में ज्यादा चलते हैं और खेतों में जो है गंदगी ज्यादा रहती है। गंदगी क्यों रहती है? क्योंकि गोबर खाद वगैरह पड़ता रहता है, ठीक है। Also find in intestine of cattle, horses, goat, sheep, ठीक है। कैटल, ठीक, कैटल क्या होते हैं? भेड़ बकरियां होगी अपनी, भेड़ बकरियां नहीं कहेंगे, कैटल मतलब एक तरह से अपना गाय भैंस हो गई, हॉर्सेस हो गया, इन सब का क्या होता है, पॉटी वगैरह को खाद बना करके खेतों में डाल देते हैं, तो इनके इंटेस्टाइन में पाया जाता है जो कि इनकी फीसिस से, पॉटी से बाहर निकलता रहता है, ठीक है। Can survive for year in nature without causing ill effect, कई सालों तक ये कुदरत में एज इट इज पड़े रहते हैं बिना कोई हार्म पहुंचाए, जब तक कि किसी की बॉडी में नहीं घुसेंगे। बात समझ में आ रही है? तो सॉइल और डस्ट में सबसे ज्यादा पाया जाता है और जो रस्ट वाला आयरन होता है वहां पे भी इनकी क्या होती है, मौजूदगी काफी ज्यादा पाई जाती है। तो लेकिन नेचुरल जो हैबिटेट है इसका सॉइल और डस्ट है, ठीक है ना। इसीलिए कहा जाता है कि अगर चोट लग गई है, कभी भी किसी को चोट लगती है, एक्सीडेंट होता है, तो सबसे पहले उसको tetanus दे दिया जाता है, क्योंकि tetanus अगर हो गया फिर कोई भी मतलब उसको बचा नहीं पाएगा। नाउ ये जो क्लॉस्ट्रीडियम टेटनाई हमारा बैक्टीरिया था, ये दो तरह के टॉक्सिन पैदा करता है, टेटेनोलाइसिन और टेटेनोस्पास्मिन, जो कि न्यूरोटॉक्सिन होता है। इन्हीं टॉक्सिन्स की वजह से, इन्हीं दो टॉक्सिन्स की वजह से हमारी पूरी बॉडी में सारी प्रॉब्लम्स क्रिएट होती है। टाइप्स ऑफ tetanus की बात करें तो लोकल, एक लोकल होता है, सेफेलिक जिसका सर से जुड़ा होता है, जनरलाइज एक तरह से पूरी बॉडी, और नियोनेटल बच्चे में जो पाया जाता है। तो क्या अंतर है इन टाइप्स ऑफ tetanus में अगर हम बात करें तो लिखा है पहला अनकॉमन टाइप, मतलब नॉर्मली नहीं पाया जाता, बहुत कम पाया जाता है। जिसमें अगर हम बात करें तो लोकल tetanus आता है। लोकल का मतलब क्या हो गया, जिस एरिया में है बस वहीं पे देखने को मिलेगा ये। Persistent muscle contraction in the same anatomic area as the injury, जहां पर चोट लगी है वहीं की मसल्स में दिक्कत महसूस होती है, ठीक है। Which will however subside after many week, जो कि कुछ हफ्तों के बाद चला जाता है, यानी कि ठीक हो गया इंसान, ठीक है। तो इसलिए टाइप है।
वेरी रेयरली फैटल, बहुत ही कम होता है कि ये फैटल, घातक हो जाए, मार दे इंसान को। माइल्डर देन जनरलाइज्ड tetanus, जो जनरलाइज्ड tetanus की फॉर्म में उससे कम होता है, ऑल्दो यद्यपि इट कुड प्रीसीड इट, ऐसा हो सकता है कि लोकल के बाद वो tetanus जनरलाइज्ड का रूप ले ले, ठीक है, तो ऐसा हो सकता है, बट ये लोकल वाला बहुत रेयर देखने को मिलता है। सेफेलिक tetanus, सेफेलिक का मतलब सर, हमारे सर से जुड़ा हुआ है इसका। ऑकर विद ईयर इन्फेक्शन, कान में जो इन्फेक्शन होता है, या following injuries of the head, या सर की कोई इंजरी होती है तो उसके बाद हमको ये सेफेलिक tetanus देखने को मिलता है, जो कि वही अगेन बहुत रेयर है। है क्या? Cephalic tetanus is rare form of localised tetanus. Localised tetanus का ही रेयर फॉर्म है, defined as paralysis of one और मोर क्रैनियल नर्व्स। जो दिमाग की नसें होती है ना, दिमाग से नीचे बॉडी, बॉडी के लिए उतरती है, तो एक या दो जो नसें होती है वो पैरालाइज कर जाती हैं, पूरी बॉडी अपनी ठीक रहती है। अलॉन्ग विद द ट्रिस्मस, जो हमारी ट्रिस्मस नर्व्स है उसके साथ साथ एक या दो नर्व्स क्या करती हैं, पैरालाइज कर जाती हैं। तो यहाँ पर क्या है, दोनों ही जो है लोकल अनकॉमन टाइप के हैं। यहाँ पर अगर केवल इतने तक सीमित रहेगा तो कुछ पार्ट अफेक्ट करेगा और फिर बाद बाकी ओके रहता है। बट मोस्ट कॉमन, देखो मैंने कहा ना मोस्ट कॉमन, ज्यादातर यही है जनरलाइज्ड tetanus. क्या होगा इसमें, डिसेंडिंग पैटर्न देखने को मिलता है। सबसे पहले लॉक जो, जबड़ा लॉक हो जाएगा, हिलेगा ही नहीं, हिलाओगे तो दर्द होगा, ठीक है, जबड़ा लॉक हो जाता है। स्टिफनेस ऑफ नेक, गर्दन अकड़ जाएगी, गर्दन घुमाओगे घूमेगी नहीं। डिफिकल्टी स्वेलिंग, निगलने में दिक्कत आएगी, यहाँ की मसल्स भी क्या होती है, अकड़ना स्टार्ट कर जाती है। Rigidity of abdominal and back muscles, जो हमारी पीठ की मसल्स है और पेट की मसल अकड़ जाती है, रिजिड हो जाती है, ठीक है, और ये ही देखा जाता है ज्यादातर केस में, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम बात करें, spasm continues for three to four weeks and recovery can last for month, ठीक है ना। स्पास्म रहते हैं, ऐठन रहती है तीन से चार हफ्ते, अ, तीन से चार week and recovery can last for month, recovery करने में महीनों लग जाते हैं। Death occur when spasm interfere with respiration, मौत हो जाएगी अगर जो स्पास्म है, जो ऐठन है, अगर वो हमारे रेस्पिरेशन प्रोसेस पे, जो रेस्पिरेटरी मसल्स हैं उनको अफेक्ट करेंगी तो फिर क्या हो जाएगा, फिर तो मौत हो ही जाएगी। क्यों मौत हो जाएगी, ऑब्वियसली बात है, क्योंकि हम सांस तो ले नहीं पा रहे हैं, अगर सांस नहीं ले पाएंगे तो मौत हो जाएगी। सेम चीज जो जनरलाइज था वही हमारा क्या है, नियोनेटल में, यानी बच्चे के अंदर देखने को मिलता है। बच्चे में कहां से हो गया, बच्चे में देखो क्या होता है, कुछ गलतियों की वजह से हो जाता है। ये भी क्या है, रूप है form of generalised tetanus that occur in newborn, जो कि न्यूबॉर्न बच्चों में देखने को मिलता है, विदाउट प्रोटेक्टिव पैसिव इम्यूनिटी। इनके अंदर कोई इम्यूनिटी तो होती नहीं है, मदर से इम्यूनिटी आती है, because the mother is not immune, ठीक है, माँ को इम्यूनाइज नहीं किया, मदर को tetanus वगैरह नहीं दिया जाता है, तो फिर बच्चे को भी tetanus मतलब चीजें नहीं पहुंचती हैं उसके पास, तो उसको हो जाता है। Usually occur through infection of unheaded umbilical stump.
ठीक है ना, अल्टीमेटली बात है अम्बिलिकल कॉर्ड जो होती है ना हमारी, उसको जब हम काट के उसे लगा देते हैं, ठीक है ना, तो अनहील्ड, अनहेडेड नहीं, अनहील्ड, जो अनहील्ड मतलब जो कि ठीक नहीं हुई है, अम्बिलिकल कॉर्ड सूख जानी चाहिए, कुछ समय के बाद अम्बिलिकल कॉर्ड को सूख जाना चाहिए और अम्बिलिकल कॉर्ड को निकल जाना चाहिए बच्चे की नाभि से, लेकिन वो कई बार नहीं निकलती है, सूखती नहीं है, तो वहां से इंफेक्शन फैलता है। Particularly when the stump is cut with an unsterile instrument, जब हम उसको काटते हैं किसी अनस्टेराइल ऐसा इंस्ट्रूमेंट से हमने इस्तेमाल कर लिया, ठीक है, जो कि क्या था, इन्फेक्टेड था, यानी कि उसके ऊपर क्लॉस्ट्रीडियम टेटनाई बैक्टीरिया के <coughs> कण मौजूद थे, उससे हमने काटा तो वो इन्फेक्शन उसके थ्रू होकर पूरी बॉडी में चला जाता है। तो ये नियोनेटल वाला है, बात समझ में आ गई। तो सबसे ज्यादा कौन है अपना, जनरलाइज वाला है, कुछ और याद रहे ना रहे, ये वाला आपको पक्का याद रहना चाहिए, इसका सीक्वेंस याद रहना चाहिए किस तरह से ये बॉडी में फैलता है। इसी का डायग्राम मैंने ऊपर दिखाया था, वो पूरी बॉडी ऐठी हुई थी। क्लियर है बातें, आगे आते हैं। इंक्यूबेशन पीरियड की बात करें तो हम कहते हैं ना कि tetanus तीसरे दिन से लेकर के इक्कीसवें दिन तक अपना असर दिखाता है, तो इसलिए लगवा लेना चाहिए। आज अगर गलती से भूल गए हो टीका लगवाना, मतलब टीका लगवाना, चोट लगी है, कट गया, फट गया, गिर गए, तो तुरंत लगवा लें विद इन ट्वेंटी फोर आवर, क्योंकि तीन से इक्कीस दिन लग जाता है उसको अपना असर दिखाने में। कम्युनिकेबिलिटी नन, जिस इंसान को हो गया उससे दूसरे को वो नहीं करेगा वो, ठीक है ना, तो ऐसा नहीं कि छूने से फैल जाएगा उसको, ऐसा नहीं होगा। होस्ट फैक्टर, एज पांच से चालीस साल के में ज्यादा पाया जाता है, न्यू बॉर्न के अंदर ज्यादा है, फीमेल्स ड्यूरिंग डिलीवरी और अबॉर्शन उनमें ज्यादा पाया जाता है, जो फीमेल्स डिलीवरी कर रही होती, क्यों? क्योंकि वहां पर क्या है, इंफेक्शन होने के चांस ज्यादा रहते हैं। एग्रीकल्चरल वर्कर, वही ऊपर हमने बात की थी, सॉइल में पाया जाता है, तो जो, जो लोग एग्रीकल्चर खेतों में काम करते हैं उनके अंदर होने की संभावना ज्यादा होती है। Higher incidence in male than female, obviously बात है, मेल्स ही ज्यादातर काम करते हैं खेतों में जाकर के, बाहर निकलते हैं तो उनके अंदर होने की संभावना ज्यादा रहेगी। एनवायरमेंट एंड सोशल फैक्टर की बात करें अगर हम लोग, तो अनहाइजीनिक कस्टम, यानी कि आप, आप इस तरह से रह रहे हैं, कोई कस्टम ऐसा है, आप साफ सफाई नहीं रखते हैं, ठीक है। अनहाइजीनिक डिलीवरी, डिलीवरी प्रैक्टिस है ना, जो गांव में क्या होता है, दाई वगैरह होती है, अगर प्रॉपर हाइजीनिक डिलीवरी नहीं करवाएंगी तो होने का चांस रहेगा। इन इग्नोरेंस ऑफ इन्फेक्शन, कट लगा, चोट लगी, आपने इग्नोर कर दिया, कोई फर्क नहीं पड़ रहा कोई, चलो भाई। Lack of primary health care services, आपके एरिया में प्राइमरी हेल्थ सर्विसेज नहीं है, टीका नहीं लग पा रहा है, पता चला आपको आज चोट लगी, आप लगवाना तो चाहते थे टीका, किसका, tetanus का, लेकिन वो है पचास किलोमीटर दूर पे जाकर के, आप आलस करके नहीं गए। तो ये सारी कंडीशंस है, ठीक है, जिसकी वजह से फैल रहा है। मोड ऑफ ट्रांसमिशन इसके बेटा कई हैं। अब एक चीज यहां गौर देखना, सॉइल, डर्टी क्लॉथिंग और डस्ट, इन जगहों पर यहां से आपकी बॉडी में, जैसे सॉइल है, डर्टी क्लॉथिंग, कपड़ा गंदा है और आपको चोट लगी हुई थी, वो गंदा कपड़ा आपकी चोट पे लग गया तो आपकी बॉडी में घुस जाएगा।
Injuries caused by iron article, लोहे के लो-, चीजों से चोट लग जाए। Also through spores which contaminated article like surgical catgut, surgical catgut टांका के लगाते हैं हम लोग, अगर उसके ऊपर स्पोर्स पड़े हुए हैं, आ, tetanus के, टेटनाई के जो बैक्टीरिया है तो भी हो जाएगा। Trivial pin prick, skin abrasion, skin में घर्षण लग गया है, पिन प्रिक नाक कान छेदे जा रहे हैं, उससे भी हो जाता है। Puncture wound, burns, human bites, है ना, चोट लग गई है, जल गया है, या किसी इंसान, इवन इंसान काट ले तो कई बार tetanus हो जाता है, ठीक। एनिमल बाइट है, स्टिंग्स है, डंक मार दे कोई ततैया वगैरह। अनस्टेराइल सर्जरी, मतलब देखो ये यहाँ पर जो है ना ह्यूमन बाइट, यहाँ पे ह्यूमन बाइट का मतलब, मतलब क्या है, जब कोई काट लेगा तो वहां जख्म हो जाएगा, सीधी सी बात ये है। और जख्म के अंदर या जख्म से होते हुए बैक्टीरिया को घुसना बड़ा आसान रहता है। अनस्टेराइल सर्जरी है, सर्जरी जो की गई है वहां पे स्टेरिलाइज प्रोसेस नहीं इस्तेमाल किया गया। आईयूडी है, जो आईयूडी लगी, इंट्रायूट्रिन डिवाइसेस है ना, इंट्रायूट्रिन डिवाइसेस याद आया, जो फीमेल्स को लगाया जाता है। बबल सर्जरी है या डेंटल एक्सट्रैक्ट, दांत निकाला गया है, इंजेक्शन लगाया गया है, इवन इंजेक्शन लगाया गया है और प्रॉपर नहीं लगाया गया है। Unsterile division of umbilical cord, umbilical cord proper नहीं काटा गया है, यानी कि अनस्टेराइल चीज से काट दिया गया है, स्टेराइल चीज का इस्तेमाल नहीं किया गया है। कंपाउंड फ्रैक्चर है, ओटाइटिस मीडिया है, कान का इन्फेक्शन है, क्रोनिक स्किन अल्सर है, आई इन्फेक्शन है, या गैंग्रीनस लिम्ब है। लिम्ब मतलब हाथ पैर का जो सड़न पैदा हो जाती है चोट लगने की वजह से। तो यहां पर अगर आप पूरे में कहीं ना कहीं देखेंगे तो एक चीज निकल के आती है, thus tetanus is a wound infection, no wound no tetanus. चोट लगेगी तो tetanus होगा, अदरवाइज tetanus नहीं होगा, ठीक है। तो ऊपर जितने भी केस देखे हमने, जैसे इंस-, अब कुछ लोग सोच रहे होंगे सर इंसान के काटने से क्या इंसान के अंदर भी tetanus होता है? tetanus इंसान के दांतों में नहीं है, इंसान के काटने से जख्म हो गया। तो ये सारी प्रोसेस कहीं ना कहीं हमने जो बता दी है वो कहीं ना कहीं क्या है, जख्म पैदा कर रही है, और जब जख्म होगा तो tetanus का फैलना बहुत आसान हो जाता है। क्लियर है बातें? Okay, now clinical presentation. Tetanic seizures, दौरे पड़ते हैं, painful powerful burst of muscle contraction, बहुत तेज से हाथ पैर फड़कते हैं, ठीक है। If the muscle spasm affect the larynx और चेस्ट वॉल, अगर जो मसल स्पास्म है, जो मसल्स का जो ऐंठन है, ठीक है, वो लैरिंग्स हमारे गले में और चेस्ट को अफेक्ट करती है, दे मे कॉज एस्फिक्सिएशन, तो सांस लेने में दिक्कत हो जाती है। स्टिफनेस ऑफ जॉ, जबड़ा अकड़ जाता है, इसे हम लॉक जॉ कहते हैं। स्टिफनेस ऑफ एब्डोमिनल और बैक मसल्स, पेट की और पीछे की मसल्स क्या हो जाती हैं, स्टिफ, स्टिफ का मतलब अकड़ जा रही हैं, ठीक है। Contraction of facial muscles, muscles face की मसल्स ऐसे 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 करके हो जाती हैं, क्या क्या कह सकते हैं हम लोग। फैट, फास्ट पल्स, फैट नहीं, धड़कनें तेज हो जाती हैं, बुखार आता है, पसीना आता है। क्लियर है? अब रोल ऑफ फार्मासिस्ट क्या है, वो कहेगा, समझाएगा, भैया देखो कभी भी चोट लग जाए तुरंत tetanus का टॉक्साइड यानी कि इम्यूनाइजेशन करवा लो, tetanus का टीका लगवा लो आकर के। Immunization by giving DPT, triple vaccine for diphtheria, pertussis and tetanus, ये भी फॉर बच्चों के लिए लगाया जाता है tetanus का इंजेक्शन, ठीक है ना।
डोज यहाँ लिख रखी है, डोज आपको याद रहे तो अच्छी बात है, अदरवाइज कोई बात नहीं है। Zero point five M L at one month interval followed by another dose after a year, फिर एक साल के बाद दूसरी डोज, बूस्टर डोज लगाई जाती है पांच से दस साल पर, ठीक है ना, तो इससे हम बचाव कर सकते हैं। Pregnant woman should be given tetanus toxoid to prevent neonatal tetanus. बच्चे को tetanus ना हो इसीलिए प्रेग्नेंट वुमेन को tetanus दिया जाता है, तो उसकी बॉडी से होते हुए बच्चे के अंदर क्या चला जाता है भाई, बच्चा तो पेट में है, ठीक है ना, जब उसको tetanus के वो दे दी जाती है तो मदर से होती हुई वो tetanus के जो <coughs> एंटीबॉडीज हैं वो बच्चे में चली जाती है, तो बच्चे को tetanus होने के चांस कम हो जाते हैं। Take action to prevent tetanus attack during the child birth. ज्यादातर क्या होता है, बच्चा जन्म जब लेता है तो उस समय tetanus होने की संभावना ज्यादा होती है, तो पूरा प्रिकॉशन बरते, हाइजीनिक कंडीशन बरते, स्टेराइल चीजों का इस्तेमाल करें ज्यादा से ज्यादा। Wound should be cleaned and benzyl penicillin should be administered. जख्म को अच्छे से धुलें, बेंजाइल पेनिसिलिन का इस्तेमाल करें, ठीक है। Patient with a wound should be immediately given a injection of ATS और ह्यूमन tetanus इम्यूनोग्लोबुलिन, जैसी चोट लगती है, ठीक है ना, एंटी tetanus सीरम या tetanus इम्यूनोग्लोबुलिन का इंजेक्शन उसको दे दिया जाए। तो ये सब चीजें हैं, बताएगा फार्मासिस्ट, लोगों में जागरूकता फैला, फैलाएगा, खत्म कहानी, ठीक है। क्लियर हुआ tetanus? तो tetanus के बारे में मेरे ख्याल से ज्यादातर बातें आपको पता थी, कुछ चीजें समझनी थी। नेक्स्ट हम लोग लेके आते हैं leprosy. अगेन आज बच्चे लोग कह रहे हैं सर आज क्या क्या लेके आए हो आप, जो बीमारी उठा लो वही देख करके बड़ा अजीब लग रहा है, बट है तो है, जानना तो पड़ेगा, क्योंकि भविष्य में जाकर के आप फार्मासिस्ट हो जाएंगे। हो सकता है आप किसी हॉस्पिटल में काम कर रहे हैं या अपना, आ, मेडिकल शॉप पर ही हैं, है ना, कम्युनिटी फार्मेसी में बैठे हुए हैं, कोई पेशेंट सामने से आया तो एटलीस्ट आप उसे पहचान पाएंगे कि अच्छा ये दिक्कत है। चलो leprosy, जिसे हम लोग हैंसन्स डिजीज भी कहते हैं, वन मार्क्स क्वेश्चन के लिए याद कर लें, हैंसन डिजीज का नाम ही leprosy है। Is a chronic infection, again कैसा है, क्रोनिक इन्फेक्शन है, लंबे समय तक रहेगा बॉडी में, disease caused by mycobacterium leprae, ठीक है। अगेन जो आज हमने जितनी बीमारियां पढ़ी हैं सबके सब क्या बैक्टीरिया की बीमारियां हैं, ठीक है। तो माइकोबैक्टीरियम लेप्रे इसका नाम है, जो बैक्टीरिया इसको फैलाता है। It affect mainly peripheral system, जो हमारा पेरिफेरल नर्वस सिस्टम होता है ना, अभी हम देखेंगे जिस पार्ट पे ये हो जाता है ना वहां पे नंबनेस, सुन्नपन सा आ जाता है, तो इसलिए पेरिफेरल सिस्टम को अफेक्ट कर रहा है and also affect the skin, और हमारी स्किन तो देख ही रहे हैं हम लोग किस तरह से अफेक्ट कर रहा है, ठीक है। मसल्स को भी अफेक्ट करता है, आई को भी अफेक्ट करता है, बोन्स को भी, और इंटरनल ऑर्गन पे भी असर डालता है, बट बेसिकली ऊपर से हमको ज्यादातर असर स्किन पर दिखाई पड़ता है इसका। क्लियर है? इसी को हम लोग अपने इंडिया में क्या कहते हैं, कुष्ठ रोग भी कहते हैं, है ना, कुष्ठ रोग याद आया? कुछ लोग समझ में आया, अच्छा कुष्ठ रोग ये होता है, यस कुष्ठ रोग देख सकते हो अलग अलग टाइप का है, ये सब अभी हम डिस्कस करेंगे, ठीक है।
Okay, causative agent Mycobacterium leprae have affinity to Schwann cells. Schwann cells याद हैं हमारे, जो न्यूरॉन्स होते हैं उसमें स्वान सेल्स पाए जाते हैं, उस पे जाकर के ये अटैक कर देता है, जिसकी वजह से जो मसल्स, न्यूरॉन्स होते हैं वो अफेक्टेड हो जाते हैं और उस हिस्से में नंबनेस, सुनपन सा आ जाता है। ठीक है, एपिडेमियोलॉजी की बात करें तो source of infection, M leprae are present in wild animal. Generally कहां पाया जाता है? वाइल्ड एनिमल में, जैसे कि आर्माडिलोस। अब आर्माडिलोस आप लोगों को पता नहीं होगा तो इसमें उसका डायग्राम डाल दिया यहाँ पर। मंकी सबने देखा है, ठीक है, चिंपैंजी सब जानते हैं। All cases of active leprosy, जिस किसी को भी leprosy है वो भी क्या है, सोर्स ऑफ इन्फेक्शन रहेगा। तो सोर्स ऑफ इन्फेक्शन ये लोग भी होते हैं, आर्माडिलोस, मंकी एंड चिंपैंजी, और साथ साथ में सारे एक्टिव केस जो leprosy के हैं वो सब सोर्स ऑफ इन्फेक्शन है, उनसे इन्फेक्शन फैलता है। होस्ट फैक्टर की बात करें तो age, leprosy affect all age group, सभी एज ग्रुप के लोगों को अफेक्ट करता है, but incidence generally rises to a peak between 10 to 20 year of age and then fall. लेकिन जो हमने पाया है इसका जो इंसिडेंस वो 10 से 20 साल के लोगों में ज्यादा देखने को मिलता है, फिर ये फॉल कर जाता है, यानी कि फिर आगे लोगों में कम देखने को मिला ये। सेक्स की बात करें, both the incidence and prevalence, जो घटनाएं हैं और जो प्रीवलेंस जो देखा गया है, प्रीवलेंस मतलब फैलाव, वो और leprosy का appear to be higher in males, males के अंदर ये ज्यादा देखा गया है than females, most region of the world. तो ऑब्वियस बात है, मेरे को क्या लगता है मेल्स के ज्यादा होने की संभावना यही है, मेल्स ज्यादातर क्या रहते हैं, बाहर रहते हैं, तो इन्फेक्शन बीमारी होने की संभावना भी उनके अंदर ज्यादा हो जाती होगी। इनएक्टिवेशन ऑफ डिजीज, ठीक है ना, क्या डिजीज इनएक्टिवेट हो सकती है? तो कह रहा है some of the cases particularly tuberculoid and indeterminate types. अभी हम टाइप्स ऑफ leprosy पढ़ेंगे, उसमें एक है ट्यूबरकुलॉइड टाइप, दाना टाइप आ जाता है, और indeterminate type to get cure spontaneously, ये कई बार अपने आप ठीक हो जाती हैं। इम्यूनिटी की बात करें, immunity can develop through infection with other related mycobacteria, मतलब जो दूसरे माइकोबैक्टीरिया के जीनस है ना, जैसे माइकोबैक्टीरिया लेप्रा था, माइकोबैक्टीरियम की और भी, जो है क्या कहते हैं स्पीसीज हैं, उनके माध्यम से अगर उसका भी इंफेक्शन हो जाए तो क्या होती है, इम्यूनिटी डेवलप हो जाती है हमारे अंदर। जेनेटिक फैक्टर की बात करें तो yes, H L A human lymphocyte antigen linked gene, जो ये एक तरह से H L A linked genes होते हैं, influence the <coughs> sorry types of immune response that develops in the disease. <coughs> Sorry, तो कह रहा है कि ये जो जीन्स है ना, एच एल ए से जो जीन्स जुड़े हुए होते हैं, ये भी प्रभावित करते हैं कि हमारा इम्यून रिस्पॉन्स कैसा होगा। तो जिस इंसान में जिस तरह का जीन्स लिंक होते हैं उस तरह का उसके बॉडी में इम्यून रिस्पॉन्स क्रिएट होता है। तो ये होस्ट फैक्टर है कि क्या क्या चीजें अफेक्ट करती हैं।
नाउ पोर्टल ऑफ एग्जिट, कहां से निकलता है ये? तो नेजल डिस्चार्ज, जब कोई नाक छिनकता है, ब्रोकन और ulcerated skin of positive cases, किसी की देखा ना सारा स्किन का ही था, उधर स्किन अगर टूट गई है, ब्रोकन हो गई है, ठीक है ना, वहां से क्या होते हैं कि जो इसके जर्म्स होते हैं वो बाहर आ जाते हैं। अब अगर हम बात करें इन्वायरमेंट की, तो ह्यूमिडिटी जो नमी है वो फेवर करता है एम लेप्रे, माइकोबैक्टीरियम लेप्रे के जिंदा रहने में, ठीक है ना। Mycobacterium leprae remain viable in dried nasal secretions, जो हमने नाक छिनक दी है वो सूख गई है, सूखने के बाद भी 9 दिन तक उसके अंदर माइकोबैक्टीरियम लेप्रे जिंदा रहता है। और अगर यही किसी रूम में मान लो हमने छींका, छींक आई, नाक से निकल के कुछ गिर गया और रूम के अंदर क्या है, नमी है, तो लगभग 46 दिन तक ये माइकोबैक्टीरियम लेप्रे जिंदा रहेगा। ठीक है, देख रहे हो कितना खतरनाक है। आगे आते हैं सोशल फैक्टर, ऑब्वियसली बात है, गरीबी, साफ सफाई नहीं रहेगी, गरीबी में रहोगे, ओवर क्राउडिंग, भीड़ भाड़ वाले इलाके में रहोगे ज्यादा तो वहां पे इन्फेक्शन होने के चांस रहेंगे ज्यादा, पुअर हाउसिंग, साफ सफाई वगैरह नहीं रहती है ना आपकी कॉलोनी में ना घर में, लैक ऑफ पर्सनल हाइजीन, आप खुद साफ सफाई से नहीं रह रहे, तीन तीन चार चार दिन नहीं रह रहे, नहा, नहीं नहा रहे हो, अपना आसपास के एरिया नहीं साफ कर रहे हो, झाड़ू पोछा नहीं लगा रहे हो, तो टैटूइंग, एक को गोदा, उसको इन्फेक्शन था, निडल उसके स्किन पे लगी, दूसरे की स्किन पे लगी, फैलेगा इस तरीके से, ठीक है ना। तो ये सोशल फैक्टर है। ओके, इंक्यूबेशन पीरियड की बात करें तो ये रेंज करता है लगभग 2 से 40 साल या उससे ज्यादा। एवरेज की बात करें तो 3 से 5 साल में अगर आपको हुआ है तो 3 से 5 साल में ये अपने लक्षण दिखाना स्टार्ट कर देता है। इनफेक्टिविटी, इन्फेक्शन की बात करें इसके तो leprosy is highly infectious, फैलता बहुत जल्दी है, लग जाएगा दूसरे को, विद लो पैथोजेनिसिटी, लेकिन जो इसके डिजीज पैदा करने की क्षमता है वो कम है, ठीक है ना। अमंग हाउस होल्ड कॉन्टैक्ट, अगर घर में किसी को है और वो तमाम लोगों से टच में आ रहा है, of lepromatous cases about 5 to 12% is expected to show signs of leprosy within 5 year. सिर्फ 5 से 12% संभावना ही है कि, हम्म, लोग जो जिनके साथ वो रह रहा है उसके अंदर क्या आएंगे, leprosy के सिम्टम्स आएंगे, ठीक है। हाँ ठीक है, यानी कि पांच, मतलब अगर जो जितने लोग हैं उनमें से केवल 5 से 12% में ही सिम्टम्स देखने को मिल सकते हैं, सबके अंदर हमको देखने को नहीं मिलता है। क्लासिफिकेशन ऑफ leprosy, यहां पे हम इसको क्लासिफाई कर दें तो सबसे पहले है इनडिटर्मिनेट। इनडिटर्मिनेट मतलब जहां पे हम डिटरमाइन ना कर पाए, समझ ना पाए। This is denoted those early cases, ये वह अर्ली केसेस शुरुआत के टाइम होता है, विद वन और मोर वेग, वेग मतलब बेकार सा, जो एकदम क्लियर नहीं है। हाइपोपिगमेंटेड, स्किन का कलर हल्का हल्का तो कम हो जाता है। मैक्यूल, वो जो पूरी मान लो ये हमारी स्किन है, स्किन में एक हल्का सा इस तरह से पैच सा पड़ा, लेकिन उसको छुओ तो नॉर्मल, छूने पे नॉर्मल स्किन लगती है, सिर्फ हल्का सा कलर कम हुआ है, बाद बाकी सब कुछ नॉर्मल, ना मोटी हुई है ना पतली हुई है ना खुजली है, कुछ नहीं है।
ठीक है। एंड डेफिनेट सेंसरी इंपेयरमेंट, लेकिन यहाँ इतने हिस्से में कुछ सेंसेस की कमी आ गई है, है ना, टच टच में ऐसे चुभा हुआ हो तो हल्का सा कम लगता है, तो ये होता है इनडिटर्मिनेट, यहाँ पे क्लियर नहीं हो पाता कि क्या है करके। तो एक तो पहला ये हो गया। दूसरा है ट्यूबरकुलॉइड टाइप, यहाँ पे देख रहे हो दाने दाने से उभार से आ गया है। दिस डिनोटेड दोज केसेस, ये वह केस होते हैं विद वन और टू वेल डिफाइंड लेसेंस, एक या दो पूरी बॉडी में लेसेंस, जख्म जैसा दिखाई पड़ता है, देख रहे हो ये, ये जख्म जैसा दिखाई पड़ेगा। मे बी फ्लैट और रेज्ड हाइपोपिगमेंटेड। अच्छा जख्म क्या होता है, पूरा प्लेन हो सकता है, या फिर देखो ये उभार सा आ गया है, देख लो पहाड़ जैसा दिखाई दे रहा है, मतलब उभार उभार सा दिखाई दे रहा है, तो रेज्ड हाइपोपिगमेंटेड, जो स्किन होती है उसका कलर हल्का हो जाता है और इस तरह उभार सा आ जाता है, ठीक है, तो उसको हम ट्यूबरकुलॉइड टाइप कहते हैं। क्लियर है बातें। बॉर्डर लाइन टाइप, तो this type denote those cases with four और मोर लेसेंस, लेसन मतलब जख्म टाइप का, चकत्ते टाइप के, विच मे बी फ्लैट और रेज, चार या चार से ज्यादा पूरी बॉडी पे इस तरह धप्पे से आ जाएंगे, जो कि प्लेन हो सकते हैं या रेज, या इनमें उभार हो छुएंगे तो खुदरापन मालूम पड़ेगा। फिर है लेप्रोमेटस टाइप, ये आप लोगों ने शायद गांव वगैरह में देखा होगा कि इस तरह की स्किन सी हो जाती है गंदी सी, ठीक है। This type denote those cases defined shiny, देखो चमक सी आ गई है, स्मूथ, ये स्मूथ होते हैं, सिमेट्रिकली डिस्ट्रीब्यूट, पूरा सिमेट्रिकल डिस्ट्रीब्यूशन रहता है, डिस्ट्रीब्यूट लेसन, जो जख्म होते हैं वो सिमेट्रिकली डिस्ट्रीब्यूट होते हैं। तो इस टाइप की जो कंडीशन आ जाती है उसे हम लेप्रोमेटस, ये पूरा फाइनल कंडीशन आ गई हमारी। फिर आता है एक प्योर न्यूराइटिक टाइप, इसमें क्या है, cases which shows nerve involvement but do not have lesions in the skin. Skin पे कोई जख्म या कुछ रैशेस नहीं दिखाई पड़ेंगे, लेकिन हमारी नसें जो हैं उनका इन्वॉल्वमेंट रहता है, फूल जाती हैं, मोटी सी हो जाती हैं, ठीक है, तो वो उसके अंदर हमको दिखाई दे अंदर leprosy दिखाई पड़ती है फिर, ठीक है ना। तो न्यूराइटिक में सिर्फ और सिर्फ क्या रहेगा, हमारे नर्व्स का इन्वॉल्वमेंट रहता है। क्लियर है। Mode of transmission, again transmission by inhalation, यहाँ पे वही था, हमने क्या कहा था शुरुआत में देखा था कि जो बैक्टीरिया होता है नाक से छिनक दो तो नौ दिन तक, और ह्यूमिड एरिया है तो छियालीस दिन तक जिंदा रहता है, तो इसीलिए ड्रॉपलेट इन्फेक्शन यहाँ कॉमन हो जाएगा। ट्रांसमिशन बाय कॉन्टैक्ट, कॉन्टैक्ट के जरिए भी होता है, skin to skin contact with infection, infectious cases, जिसकी स्किन को दिक्कत थी उसको टच कर लोगे आप तो आपको हो सकता है। कॉन्टैक्ट विद सॉइल और फॉर्मेट, ठीक है, सॉइल और जो उसके फॉर्मेट्स मतलब पेशेंट के कपड़े हैं उनको टच करोगे तो वहां से भी हो जाता है। अदर रूट की बात करें तो कुछ वेक्टर्स हैं जैसे कि मॉस्किटो या बेड बग, उनके माध्यम वो काटेंगे, जिसको उसकी बॉडी को काटा फिर इसको काटा, तो इस तरीके से भी ये वेक्टर का काम करते हैं। और टैटूइंग है ना, जिसको इन्फेक्शन था उसके ऊपर टैटू हुआ, उसी निडल से दूसरे की बॉडी में टैटू करेंगे तो क्या हो जाएगा, इन्फेक्शन हो जाएगा। तो ये कुछ अदर रूट है हमारे पास जहां से ये फैलता है। फिर नेक्स्ट है क्लिनिकल प्रेजेंटेशन। तो क्लिनिकल प्रेजेंटेशन कुछ मैं यहां पे डायग्राम लेके आया हूं, जैसे कि पेल और पिंक कलर, हल्का पेल गुलाबी टाइप का हो जाता है। पेल देखो, ये स्किन का कलर देखो और ये स्किन का कलर देखो, हल्का सा अलग हो गया है। पैचेस धप्पे से पड़ जाते हैं, ठीक है। फीलिंग ऑफ इंसेक्ट क्रॉलिंग, ऐसा लगेगा कि क्या चल रहा है, कीड़े से चल रहे हैं। Reddish skin patches with sensory losses, ये पैचेस पड़ जाएंगे और यहां पर पिन वगैरह चुबाओगे तो कोई भी असर नहीं होता है। Finger and toe shorten and deform, जो पैरों की उंगलियां वगैरह होती हैं वो छोटी हो जाती हैं और टेढ़ी मेढ़ी हो जाती हैं, डिफॉर्म्ड हो जाएंगी, ठीक है ना। डिफॉर्मिटी एंड पैरालिसिस, पैरालिसिस हो सकती है, एडिमा हो सकता है, ulceration to on the skin, skin के ऊपर अल्सर हो सकते हैं, जख्म हो सकते हैं, मसल वीकनेस हो सकती है, पुअर आईसाइट, आंखें कमजोर हो सकती हैं। <coughs> डायग्राम से अगर चीजें ना लिख पाए तो मैंने यहाँ पे इस तरह से लिख दिया है। हाइपोपिगमेंटेड पेचेस, यानी कि जो स्किन का कलर है वो कैसा हो जाता है, अभी हमने देखा था हाइपोपिगमेंटेड, कम हो गया, इसका कलर क्या हो गया, आजू बाजू की स्किन से कम हो गया, तो hypopigmented. Presence of thickened nerve, जो नर्व होती है, नसें होती है, वो मोटी सी हो जाती हैं। पेन एरिया, जॉइंट्स में पेन बना रहता है। स्किन की बात करें, ब्लिस्टर्स छाले टाइप के आ जाते हैं, लॉस ऑफ कलर, कलर चला जाता है, रैशेस, अल्सर और रेडनेस, लालपन दिखाई दिया देता है स्किन के ऊपर। सेंसरी की बात करें यानी सेंस की बात करें, रिड्यूस सेंसेशन ऑफ टच, छूने से उतना फीलिंग नहीं आती है। पिंस एंड नीडल्स, अगर वहां पिंस और नीडल चुबाओ तो फर्क नहीं पड़ रहा है। और loss of temperature sensation, even गर्म चीज भी टच करोगे वहां पे नर्व तो डैमेज होगी उसके नीचे वाली, तो हीट भी टच करोगे तो फर्क नहीं पड़ेगा। आल्सो कॉमन नर्व इंजरी और वेट लॉस, जो नसों की डैमेज होती है बॉडी के अंदर वो भी होना शुरू हो जाता है और वजन का कम होना भी शुरू हो जाता है। Role of pharmacist, again bacillus Calmette Guerin है ना, बीसीजी वैक्सीनेशन। ये वैक्सीनेशन कुछ समय के लिए तो राहत देती है बट परमानेंट इलाज नहीं है। बट हाँ, 10 साल से 30 साल तक आपको ये क्या करेगी, leprosy से बचा के रखती है। अर्ली डिटेक्शन एंड ट्रीटमेंट, कोशिश ये की जाए जहां आपको पहला कोई चीज नजर आती है तुरंत आप जाएं डॉक्टर के पास, ठीक है। तो ये आपको फार्मासिस्ट समझाएगा। कभी कोई चीज ऐसी दिखती है, ठीक है, मान लो जिस एरिया में फैला हुआ है तो वहां लोगों को समझाएगा। कभी कोई ऐसी चीज दिखी तो तुरंत आप कंसल्ट करें डॉक्टर से, फार्मासिस्ट से। आइसोलेट द पेशेंट, जो पेशेंट है उसको क्या कर लें, आइसोलेट कर दें, अलग करके रखें, दूसरों के साथ इन्वॉल्व ना होने दें। Their discharges, cloth etcetera should be destroyed, जो उनका डिस्चार्ज है जैसे कि नाक वगैरह है, ठीक है ना, कपड़े हैं, इनको प्रॉपरली डिस्ट्रॉय किया जाए, ठीक है। डिस्ट्रॉय करने का मतलब है अगर पेन नहीं इस्तेमाल में है तो प्रॉपरली उनको जला दें या फिर फेंक दें प्रॉपर गार्बेज में जाकर के। Provide proper health education, proper health education दी जाए जिससे कि वो लोग समझ सके कि बीमारी कैसे फैलती है, कैसे पनपेगी और कैसे बचाव होगा। Multi drug therapy, a combination of rifampicin, ठीक है ना, drug therapy, multiple multi drug therapy, एक साथ कई सारी ड्रग की थेरेपी चलती है, जैसे कि कॉम्बिनेशन होता है रिफैम्पिसिन, डैप्सोन और क्लोफाजिमीन इज रिकमेंडेड, ये कॉमन है leprosy में दी जाती है, ठीक है। पेनिसिलिन एंड स्ट्रेप्टोमाइसिन ये भी रिकमेंड कर सकते हैं हम लोग, तो मल्टी ड्रग थेरेपी हम लोग दे सकते हैं। तो इस टाइप से leprosy का टॉपिक भी हमारा क्या होता है, कवर अप होता है। तो ये हमारा सेकंड लास्ट टॉपिक था, इसके बाद एक टॉपिक और बचा हुआ है, फिर ये चैप्टर हमारा क्या हो जाएगा, फिनिश हो जाएगा। ठीक है, तो हमेशा की तरह नोट्स का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। कोई प्रॉब्लम है तो मुझे कॉल करें, डायरेक्ट मुझसे जुड़ना है, लाइव क्लास लेनी है तो हमारे ऐप से जुड़ें, जैसे कि बहुत सारे बच्चे जुड़े हुए हैं। और सबसे जरूरी चीज, पढ़ते रहें, रिवाइज करते रहें। ओके, ऑल द बेस्ट।